तो बच्चों अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का सिक्स्थ पार्ट। इससे पहले हम इसके सारे पार्ट्स कर चुके हैं। इस चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चंस के सारे के सारे सॉल्यूशंस की हमने सेपरेट वीडियो बनाई है। उन सभी को हमने एक प्रॉपर प्लेलिस्ट की फॉर्म में बनाया हुआ है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको उस प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट के अंदर सारे के सारे क्वेश्चंस की सॉल्यूशंस की लिस्ट दी हुई है, वीडियोस दी हुई है, और उसके अलावा आपको सारे कॉन्सेप्ट्स की वीडियोस इसमें मिल जाएंगी आपको, राइट। तो पूरे चैप्टर का, तो ये है chapter sets, class eleventh NCERT chapter number one sets है। हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सिक्स पार्ट, ठीक है बेटा। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है बच्चों? क्वेश्चन ये बोल रहा है आपको एक सेट दिया हुआ है, इस सेट की सेट बिल्डर फॉर्म दी हुई है, आपको इसके एलिमेंट्स लिखने हैं। एलिमेंट्स लिखने के लिए मतलब क्या है कि हमको इसका रोस्टर फॉर्म बनाना है ना। तो रोस्टर सेट का नाम क्या है? एफ है। रोस्टर फॉर्म बनाने के लिए कर्ली ब्रेसेस में ऐसे ओपन और कर्ली ब्रेसेस में ऐसे क्लोज, अंदर एलिमेंट्स आएंगे इसके, ठीक है बेटा। तो अब आपको बनाना है इसका रोस्टर फॉर्म, और पहले पढ़ते हैं इसका सेट बिल्डर फॉर्म और उसको एक्सप्रेस करते हैं रोस्टर फॉर्म में। Set of all x such that x is a consonant in the English alphabet which precedes K, which precedes K. तो x क्या है? कॉन्सोनेंट है, किसका? इंग्लिश अल्फाबेट का। जैस, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंग्लिश अल्फाबेट में बेटा आपके पास इंग्लिश अल्फाबेट में बच्चे वॉवल्स कौन कौन से होते हैं सारे बच्चे बताओ? ए, ई, आई, ओ, यू, ये आपके पांच वॉवल्स होते हैं, ठीक है बेटा। और हमको बताना है कॉन्सोनेंट्स, क्या बताने हैं? कॉन्सोनेंट्स बताने हैं। और हमें वो वाले कॉन्सोनेंट्स, बाकी सब क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट्स होते हैं पांच वॉवल्स के अलावा, है ना भाई। तो 26 अल्फाबेट्स होते हैं, जिसमें से पांच आपके हो जाएंगे वॉवल्स, ठीक है, और बाकी 21 क्या हो जाएंगे? आ, ये 21 क्या हो जाएंगे आपके? कॉन्सोनेंट्स हो जाएंगे, राइट। तो अब हमें बताने हैं वो कॉन्सोनेंट्स जो कि के से पहले आते हैं, विच प्रीसीड्स के, यानी के से पहले आते हैं, ठीक है बेटा। तो अब आपको ए बी सी डी पता होगी सभी बच्चों को, है ना। तो हम देखते हैं कौन कौन से आते हैं के से पहले। अच्छा, ए तो हम लेंगे नहीं क्योंकि ए तो वॉवल है, हमको तो चाहिए कॉन्सोनेंट, है ना भाई। तो पहला कौन सा आएगा कॉन्सोनेंट? वो आएगा आपका बी, है ना भाई। फिर नेक्स्ट कौन सा आएगा? सी, फिर डी, ई तो आपका वॉवल होता है तो वो हम लेंगे नहीं। फिर एफ आएगा, फिर जी आएगा, फिर एच आएगा, यस, आई तो हम लेंगे नहीं, वो वॉवल होता है, राइट। फिर हम लेंगे जे, क्या लेंगे? जे। क्यों? अब जे के बाद आ जाएगा के, हमको चाहिए के से पहले तक के। तो ये आपके होंगे elements, right, B C D F G H J, ठीक है बेटा। तो ये हो जाएंगे आपके एलिमेंट्स जो हमको चाहिए थे इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो ये आपका हो गया आंसर प्रॉपर, ठीक है बच्चे। तो अब हम इसको कर्ली ब्रेसेस में से क्लोज कर देंगे और ये आपके एलिमेंट्स बन गए, ठीक है। तो this is the this is all about question number five. Question number five के हमने सारे पार्ट्स कर लिए हैं बच्चे। अब हम करेंगे इसका लास्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स।